Hello students, welcome back to Hindi mirror channel. सभी स्टूडेंट्स का हिंदी मिरर पर फिर से स्वागत है। अभी जो कंटेंट लेकर आए हैं, QUESTION BANK लेकर आए हैं उन स्टूडेंट्स के लिए जिनका हिस्ट्री का पेपर होना है। और ये कल आपका सोशलॉजी का पेपर है, परसों सभी स्टूडेंट्स का हिस्ट्री का पेपर है। तो आज तो जो कंटेंट है BA THIRD YEAR का है और सब्जेक्ट हिस्ट्री है। पेपर का नाम आप सभी को मालूम ही है, history of India. Timing period ये है 1707 से 1947 तक। अब यहाँ पर आपको बता दें कि आपके प्रीवियस क्वेश्चन पेपर हम अपलोड कर चुके हैं 2022 और 21 के। अगर आपको देखने हैं तो जो हमारी ओल्ड वीडियोज़ हैं वहाँ जाकर आप चेक कर सकते हैं। प्लेलिस्ट बनी हुई है तो आप वहाँ भी जाकर देख सकते हैं। दूसरी बात, प्लेलिस्ट एक सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग बनी हुई है कि हिस्ट्री की जो है BA THIRD YEAR, लेकिन एक प्रॉपर जो प्लेलिस्ट बनी हुई है BA THIRD YEAR, वहाँ भी आप देख सकते हैं, आपको वीडियो और वीडियो मिल जाएंगी। तो चलिए बने रहिए हिंदी मिरर के साथ। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, बेल आइकन हिट नहीं किया तो कर दीजिए, और लाइक तो बनता है कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। आज देखते हैं आप लोगों के कितने लाइक आते हैं, क्योंकि लाइक का भी एक टारगेट होता है और शेयर का भी एक टारगेट होता है। क्योंकि आप शेयर करते हैं तो कहीं ना कहीं आप हमारी तरह दूसरे की हेल्प करते हैं, क्योंकि हिंदी मिरर आपके लिए हर बात के लिए, हर काम के लिए तैयार खड़ा रहता है। तो आपको भी शेयर करके सभी के लिए एक मिसाल बोल सकते हैं, काम करनी है कि आप शेयर कर रहे हैं तो उन तक एक जानकारी पहुंचा रहे हैं। चलिए लाइक करते करते एक जो है आपका हम बता देते हैं QUESTION BANK में, इसमें जो है यूनिट वाइज आपके क्वेश्चंस हैं। पेपर फर्स्ट आपको एक बार में मिलेगा और सेकंड पेपर आपको दूसरी बार में मिलेगा। हिंदी इंग्लिश दोनों ही वर्जन में यहाँ पर आपका पेपर है, यानी कि QUESTION BANK है। तो चलिए देख लेते हैं यूनिट 1 और 2। जो आपके प्रीवियस क्वेश्चन पेपर हैं उनको चेक करिए, साथ में जो QUESTION BANK मिल रहा है उसको चेक करिए, और कोशिश करेंगे कि कल तक आपके पास जो इम्पोर्टेंट टॉपिक हैं, जो आपके सैम्पल पेपर हैं, वहाँ से कुछ हम कंटेंट उठाते हैं और आपके लिए लास्ट टाइम पर कुछ इम्पोर्टेंट टॉपिक लेकर आते हैं, नोट्स के रूप में ही समझ लीजिए। चलिए आगे चलते हैं। यहाँ पर जो पहला प्रश्न आपका बन रहा है, मुगल साम्राज्य के पतन के कारण लिखिए। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, नोट डाउन कर सकते हैं इसको अपने एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, औरंगजेब के बाद बने मुगल सम्राटों के बारे में वर्णन कीजिए। अब यहाँ पर औरंगजेब के बाद हमने पूछ लिया आपसे कि मुगल सम्राटों के बारे में, लेकिन हो सकता है आपसे कोई एक पर्टिकुलर यहाँ पर पूछ लिया जाए, तो आप सबके बारे में पढ़ लीजिए। हो सकता है प्रश्न ऐसे ही बने या फिर दूसरे तरीके से आपसे पूछा जाए।
अब देख सकते हैं थर्ड क्वेश्चन। थर्ड क्वेश्चन में पूछा गया है कि बक्सर के युद्ध के क्या कारण थे, घटनाएँ पूछी गई, परिणाम पूछे गए। तो यहाँ पर जो कारण भी कर लीजिए, घटनाएँ भी कर लीजिए और इसके क्या परिणाम हुए। अब ये तो हो गया आपका लेंदी में आ जाएगा क्वेश्चन, लेकिन अगर आपका ये शॉर्ट में बनता है तो आपसे सिर्फ पूछा जाएगा बक्सर के युद्ध के कारण बताइए या फिर बक्सर के युद्ध के क्या परिणाम थे, इसके बारे में आपसे पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका फोर्थ, वॉरेन हेस्टिंग्स की मराठा नीति की समीक्षा कीजिए। इंग्लिश वर्जन आपको दिखाई दे रहा होगा सभी स्टूडेंट्स को अच्छे से। चलिए आगे देख लेते हैं क्वेश्चन, लॉर्ड कॉर्नवालिस की विदेश नीति की व्याख्या कीजिए। ये भी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी आप ज़रूर कर लीजिएगा। चलते हैं आगे सिक्स क्वेश्चन की तरफ। सिक्स क्वेश्चन में पूछा जा रहा है तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध के कारणों, घटनाओं, परिणामों का संक्षेप में वर्णन कीजिए। अब देखिए प्रश्न यहीं से घूम जाता है। अगर संक्षेप की जगह आपको डाल दिया जाए कि विस्तृत विवेचन कीजिए तो कहीं ना कहीं प्रश्न कैसा हो जाएगा, लेंदी हो जाएगा। अब यहाँ पर संक्षेप में हमने डाल दिया, हो सकता है आप इसको शॉर्ट में तैयार करें, लेकिन इसको शॉर्ट में ना तैयार करके आप इसको लेंदी में तैयार करना और पूरे इसके बारे में पढ़ना, इसके कारण क्या रहे और इसके परिणाम क्या रहे। सेवन क्वेश्चन दोनों यूनिट में से, फर्स्ट और सेकंड में से प्रथम और द्वितीय सिख युद्ध के कारणों, घटनाओं और परिणामों की विवेचना कीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपके लिए सिख युद्ध भी बहुत महत्वपूर्ण है, द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध भी आपके लिए महत्वपूर्ण है और बक्सर का युद्ध भी। अब हमें ये देखना है कि ट्वेंटी टू में कौन सा युद्ध पूछा गया था, ठीक है, तो उसमें से जो ज़्यादा पूछा गया था वो इस बार शायद ना पूछा गया, और हो सकता है जो पूछा गया है वही पूछ लिया जाए, तो कुछ भी हो सकता है। तो तीनों युद्ध के बारे में आप अच्छे से पढ़ लीजिए। चलते हैं आगे थर्ड यूनिट पर। थर्ड यूनिट में जो पहला क्वेश्चन आपका बन रहा है, लॉर्ड डलहौजी की राज्य अपहरण नीति के कारणों एवं परिणामों की विवेचना कीजिए। वेरी इंपॉर्टेंट, जरूर कीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्रिटिश शासनकाल में कौन सी भू प्रणालियाँ प्रचलित थी, प्रत्येक के गुण व दोष बताइए। तो भू प्रणालियों के बारे में यहाँ पर बताना है और गुण दोष भी बताने हैं। गुण दोष की जगह कई बार ऐसा होता है कि आपसे विशेषताएं भी पूछ ली जाती हैं, ठीक है। चलिए आगे देख लेते हैं। कंपनी शासन के अधीन अकाल का वर्णन कीजिए, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। रैयतवाड़ी प्रथा पर टिप्पणी कीजिए। बहुत ही इम्पोर्टेंट है ये वाला क्वेश्चन, रैयतवाड़ी वाला, क्योंकि ये यहाँ पर सिर्फ हमने टिप्पणी पूछी है और लेकिन इसके बारे में आप थोड़ा लेंथी ही पढ़ लीजिए, क्योंकि ये क्वेश्चन आपका बनेगा हंड्रेड परसेंट आपके एग्जाम में।
चलते हैं फाइव क्वेश्चन की तरफ़। फाइव क्वेश्चन है, लॉर्ड कॉर्नवालिस के प्रशासनिक भूमि एवं न्याय संबंधी सुधारों का वर्णन कीजिए। अब कॉर्नवालिस से हमने यहाँ पर पूछ लिया प्रशासनिक भूमि व न्याय संबंधी सुधार। ऊपर आपसे पूछा गया था यहाँ पर कॉर्नवालिस के विदेश नीति। अब यहाँ पर तीन टॉपिक आपसे पूछ लिए गए हैं। पूछ ले जो आपकी विदेश नीति है वो भी बहुत महत्वपूर्ण है और न्याय संबंधी सुधार भी महत्वपूर्ण है, प्रशासनिक भूमि भी। तीनों टॉपिक को अच्छे से कर लीजिएगा। चलते हैं सेवन क्वेश्चन की तरफ़। लॉर्ड कॉर्नवालिस के स्थायी बंदोबस्त के गुण दोषों की विवेचना कीजिए। वेरी इंपॉर्टेंट, ये तो आप ज़रूर कीजिएगा। ठीक है, विदेश नीति और ये ज़रूर कर लीजिएगा। बाकी दो टॉपिक और हैं, देखना चाहें एक बार गो थ्रू तो कर ही लीजिएगा। फोर यूनिट की तरफ़ आ चुके हैं। फोर यूनिट में पहला प्रश्न बन रहा है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के असफलता के कारणों को स्पष्ट कीजिए। वेरी इंपॉर्टेंट कर लीजिए। अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह स्वतंत्रता संग्राम था या सैनिक विद्रोह? वेरी इंपॉर्टेंट। अठारह सौ सत्तावन स्वतंत्रता संग्राम के पश्चात भारत की राजनीतिक स्थिति क्या थी? अठारह सौ सत्तावन के संग्राम की प्रमुख घटनाओं का वर्णन कीजिए। अठारह सौ सत्तावन संग्राम के क्या परिणाम हुए, विस्तृत विवरण दीजिए। वेरी इंपॉर्टेंट। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से पूर्व एवं हुए विद्रोह का संक्षिप्त वर्णन कीजिए। ठीक है, ये भी आप कर सकते हैं। संक्षिप्त तो हम बोलते हैं लेकिन इसको आप लेंदी करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। चलिए यूनिट फाइव आ चुकी है। यूनिट फाइव में पहला क्वेश्चन, ब्रिटिश राज की शुरुआत कैसे हुई? सिक्टोरिया की भारत उद्घोषणा क्या थी? ये जरूर कर लीजिएगा। विक्टोरिया, सॉरी है ना, विक्टोरिया सिक्टोरिया बोल रहे हैं। चलिए आगे चलते हैं। कांग्रेस की स्थापना से पूर्व भारत के राजनीतिक संगठन कौन से थे, स्पष्ट कीजिए। वेरी इंपॉर्टेंट, ये प्रश्न आपके एग्जाम में भी पूछा गया है एक बार। नेक्स्ट है, भारत का पुनर्जागरण काल क्या था, विस्तार से लिखिए। पुनर्जागरण को अच्छे से पढ़ लीजिए, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है। भारत के राष्ट्रवाद को जन्म देने वाले कारक कौन से थे, राष्ट्रवाद को बहुत अच्छे से पढ़ लीजिए, क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट यहाँ से पूछा जाएगा। भारतीय समाज सुधारकों के बारे में आप क्या जानते हैं, विस्तार से बताइए। तो कम से कम तीन से चार आप समाज सुधारक पढ़ सकते हैं। सिक्स यूनिट की तरफ आ चुके हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किस प्रकार हुई, स्पष्ट कीजिए। नरम दल और गरम दल से आप क्या समझते हैं, स्पष्ट कीजिए। ये भी आपका टॉपिक बहुत महत्वपूर्ण है। यहाँ पर जो थर्ड क्वेश्चन बन रहा है, कांग्रेस के प्रारंभ से 1920 तक के अधिवेशनों की मुख्य घटनाओं का वर्णन कीजिए। चलिए आगे चलते हैं। 1909 तथा 1919 के एक्ट पर टिप्पणी करनी है। फिर है लाल बाल पाल कौन थे, उनकी प्रमुख उपलब्धियों का वर्णन कीजिए। फिर इसके बाद है होम रूल आंदोलन क्या था, थियोसोफिकल सोसाइटी के इस आंदोलन में योगदान की विस्तृत विवेचना कीजिए। फिर है यूनिट सेवन, 1920 के असहयोग आंदोलन के उद्देश्य व प्रगति का वर्णन कीजिए। यह आंदोलन क्यों असफल रहा? बहुत महत्वपूर्ण है, होम रूल बहुत महत्वपूर्ण है। फिर इसके बाद 1930 में गांधी जी द्वारा संचालित सविनय अवज्ञा पर प्रकाश डालते हुए इसका महत्व बताइए। ये भी आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे आ चुके हैं थर्ड क्वेश्चन पर। उन परिस्थितियों का वर्णन कीजिए जिन्होंने 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन को जन्म दिया था। भारतीय संग्राम व भारत छोड़ो आंदोलन की क्या भूमिका रही? जो भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन था उसमें जो भारत छोड़ो आंदोलन की भूमिका क्या थी इसके बारे में यहाँ पर बताना है। फिर यहाँ पर टिप्पणी ली गई है, चौरी चौरा कांड, साइमन कमीशन, जलियांवाला बाग हत्याकांड, तो ये तीनों ही टॉपिक महत्वपूर्ण है, कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका बन रहा है, भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में महात्मा गांधी के योगदान पर प्रकाश डालिए। ये प्रश्न आपके प्रीवियस क्वेश्चन पेपर में पूछा जा चुका है, तो इसको आप एक बार जरूर गो थ्रू कर लें। नेक्स्ट है, टिप्पणी लिखनी है पूना पैक्ट पर, गांधी इरविन समझौता, गोलमेज सम्मेलन, तीनों ही टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। फिर आपका लास्ट क्वेश्चन आठवां, यहाँ पर सेवन यूनिट से, भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में क्रांतिकारी आंदोलन की भूमिका पर प्रकाश डालिए। वेरी इंपॉर्टेंट ये भी आपके लिए। अब एट यूनिट में चेक कर लेते हैं। एट यूनिट है, भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में सुभाष चंद्र बोस तथा आज़ाद हिंद फौज की भूमिका की विस्तृत विवेचना कीजिए। भारत में सांप्रदायिकता के प्रसार पर लेख लिखिए। बहुत अच्छा एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। चलिए आगे देखते हैं। भारत में मुस्लिम संप्रदाय का उदय और विकास किन कारणों से हुआ? इसमें ब्रिटिश सरकार के विभाजन करो और शासन करो की नीति का क्या भाग रहा? मुस्लिम पृथकवाद में सर सैयद अहमद खां की भूमिका को स्पष्ट कीजिए। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में मुस्लिम सांप्रदायिकता ब्रिटिश शासन की देन है, इस कथन पर अपने विचार प्रकट कीजिए। बन सकता है एग्जाम में, अच्छा क्वेश्चन है। भारत विभाजन के कारण स्पष्ट कीजिए, क्या विभाजन असंभावी था? चलिए आगे चलते हैं। माउंटबेटन योजना पर टिप्पणी लिखिए। फिर इसके बाद आपका है अठारह के स्वाधीनता अधिनियम पारित होने के क्या कारण थे? तो माउंटबेटन पर भी कर सकते हैं आप और ये वाला क्वेश्चन भी आप कर सकते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार से ये आपके क्वेश्चंस थे। ये वाला QUESTION BANK आपको जल्दी ही अपलोड मैं करूँगी, क्योंकि पहले आपका फर्स्ट पेपर है, उसके बाद आपका सेकंड पेपर आने से पहले ही आपका अपलोड हो जाएगा। कल या परसों में अपलोड कर देते हैं इसको, तो बने रहिए तब तक हिंदी मिरर के साथ। लाइक नहीं रुकना चाहिए, शेयर नहीं रुकना चाहिए। जितना आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करेंगे, आप जैसे स्टूडेंट कहीं ना कहीं इस वीडियो का बेनिफिट्स उठा सकते हैं। तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट बॉक्स में क्वेरीज के साथ साथ फीडबैक ज़रूर भेजा करें। अच्छा लगता है आपका फीडबैक आता है तो, और सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर करके जाइएगा।